साथियों, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जबरदस्त मैं आपके लिए लाया हूं GS World की एक बहुत ही बेहतरीन सामान्य अध्ययन की Test Series. साथियों, आपका जो एग्जाम होने वाला है UPPCS prelims 2024 का, उसी के लिए हम GS World की यह तेरहवीं Test Series लाए हैं। साथियों, आज की हमारी ये जो Test Series है GS World की सामान्य अध्ययन का, ये तेरहवीं Test Series है। इसके पहले साथियों Test Series हम लोग बारह तक इसको कर लिए हैं, उसके बाद ghatnachakra की Test Series हम लोग छह तक कर लिए हैं। तो ये हमें बहुत ही बेहतरीन Test Series लगी। आप लोग देखेंगे कि आप लोगों को आभास हो जाएगा कितनी महत्वपूर्ण Test Series है, इसलिए हमने ghatnachakra को रोककर पहले इसको करवाना उचित समझा। साथियों, इसमें आपको एक से बढ़कर एक जबरदस्त फैक्ट, जबरदस्त कंसेप्ट मिलेंगे। फैक्ट कम मिलेंगे लेकिन आप लोग को कंसेप्ट बहुत ज्यादा मिलेगा। तो साथियों, आपसे निवेदन है, कंसेप्ट जो एक तरह के आजकल का जो प्रश्न आने का जो तरीका है, कंसेप्चुअल प्रश्न आते जा रहे हैं, तो बिल्कुल उसी हिसाब से ये प्रश्न को सेट किया गया है। तो आप लोग से निवेदन है, आप लोग थोड़ा धैर्य रखकर वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। साथियों, आजकल के जो स्टूडेंट हैं तो उनको वो चटकार मसालेदार चीजें चाहिए जिससे उनको फायदा हो या ना हो, सिर्फ उनको मजा आना चाहिए। तो साथियों, आपको बहुत कुछ सीखने, बहुत कुछ जानने को मिलेगा। बस आपसे यही निवेदन है कि आप लोग वीडियो को अंत तक बने रहेंगे तो बहुत सारी चीजें सीख कर जाएंगे। इससे बेहतरीन Test Series आपको कहीं नहीं मिलेगी। आप लोगों को मालूम होगा GS World एक बहुत ही भरोसेमंद और बहुत ही विश्वसनीय संस्था है। तो आप लोगों को लगेगा कि आज की हमारी ये जो Test Series है बहुत ही बेहतरीन Test Series है। साथियों, एक बात मैं और बता दूं, इसमें जितने भी Test Series के प्रश्न भरे गए हैं, मैंने पहले बताया सामान्य अध्ययन के Test Series है, तो सभी के सभी प्रश्न साथियों दो टाइप के प्रश्न है। एक तो ऐसे प्रश्न है जो सभी आयोगों में पूछे जाते हैं बार-बार, जिन्हें हम कोर प्रश्न कहते हैं। दूसरा ऐसे प्रश्न है जो सामान्य जो करंट अफेयर्स में जो टॉपिक करंट अफेयर में रहे तो उसी से जोड़कर प्रश्न को नए प्रश्न बनाए हैं जिनके आने की पॉसिबिलिटी ज्यादा से ज्यादा है। तो साथियों, ऐसे जो कुछ फैक्चुअल चीजें आएंगी मैं उसका ट्रिक बताऊंगा जिससे आप लोगों को हमेशा के लिए याद हो जाए, बार-बार न पढ़ना पड़े। तो चले हम लोग पहले प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। साथियों, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो हम लोग देखते हैं अपना पहला प्रश्न क्या कह रहा है। साथियों, पहला प्रश्न हमारा नागरिकता अधिनियम 1955 से संबंधित सवाल दिया है। कह रहा है नागरिकता अधिनियम 1955 में भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के निम्नलिखित में से कौन से तरीकों का उल्लेख है। तो साथियों, मैं आपको पहले बता दूं, नागरिकता अधिनियम 1955 में कुल पांच प्रकार के पांच प्रकार से नागरिकता प्राप्त करने का प्रावधान था। पहला था जन्म के द्वारा, किसी किसी व्यक्ति का जन्म यहाँ हो रहा हो, वंश के द्वारा नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन करवाकर नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, देशीकरण यानी देश में रहकर नागरिकता प्रदान की जा सकती है, और पांचवा जो इसमें नहीं दिया है विलय, किसी क्षेत्र का विलय हो जाए अगर भारत में तो उस वहां के निवासी खुद जो है भारत के नागरिक हो जाएंगे, जैसे सिक्किम हुआ था। तो यहाँ पर पांच प्रकार के नागरिकता ग्रहण की जा सकती है, चार दिया है, यानी विकल्प हमारा डी होगा। उत्तर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर साथियों, डी हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया। तो साथियों हम लोग देखते हैं दूसरा प्रश्न, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है साथियों। ऐसा प्रश्न बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, डर जाते हैं कि ये क्या हुआ। देखो कोई दम नहीं है साथियों, सिर्फ तो, तो आप लोग थोड़ा सा पेशेंस रखकर सुनिए। क्या कह रहा है, 1813 के चार्टर अधिनियम से संबंधित सवाल है। तो 1813 का जो चार्टर अधिनियम है उससे संबंधित आपको दो कथन दिए गए हैं, एक कथन ये है, एक कथन ये है। करा है इन्हीं दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर दीजिए। तो कैसे उत्तर देंगे? तो साथियों 1833 के चार्टर अधिनियम, ये सब होते क्या थे चार्टर अधिनियम जो लाए जाते थे, तो ये कंपनी की शक्तियों को कम करने के लिए सरकार के द्वारा लाया जाता था कि कंपनी सर्वोपरि न हो जाए, हमसे ऊपर न हो जाए, तो इसीलिए कंपनी की शक्तियों को कम करने के लिए वो ब्रिटिश सरकार लाती थी। तो एक महत्वपूर्ण हो जाता है इसमें 1813 का चार्टर एक्ट। 1813 का चार्टर एक्ट जब पढ़ेंगे तो उसमें सरकार ने कंपनी से कहा कि अब तुम केवल चाय का व्यापार करोगे और चीन के साथ व्यापार करोगे और बाकी अन्य तरह के व्यापार का अधिकार अब तुम्हें नहीं है। लेकिन साथियों अठारह सौ, 1833 चार्टर एक्ट में जो है कंपनी के चाय के व्यापार, चाय का व्यापार और चीन के साथ व्यापार के अधिकार को भी समाप्त कर दिया। तो ये दूसरा भी सही है। और आप लोग जानते हैं इसमें व्यापारिक निकाय के रूप में ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को समाप्त कर दिया गया था, यानी उसके व्यापारिक एकाधिकार जो था वो समाप्त कर दिया गया। यानी दोनों के दोनों कथन सही है साथियों। इस तरह के कंसेप्चुअल प्रश्न दम कोई नहीं है, सिर्फ आपको लिखा पढ़ा है बहुत ज्यादा। आगे हम लोग देखते हैं, देखें तीसरे वाले में साथियों, इसमें भी बहुत जबरदस्त जो है आपको फैक्ट, ऐसे आगे आपको फैक्चुअल सवाल भी मिलेंगे, सिर्फ आप लोग धैर्य बनाकर थोड़ा देखते रहें बस। देखते हैं क्या है तीसरे वाले में। कह रहा है साथियों आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को यानी ईडब्ल्यूएस के लिए जो आरक्षण का दिया गया था उससे संबंधित आपको दो कथन दिए गए हैं। इन्हीं दोनों कथनों को पढ़िए और सही उत्तर दे दीजिए। तो आप लोग को मालूम होगा ईडब्ल्यूएस जो आया था गरीब सवर्ण जो थे उनको शैक्षणिक संस्थान और सरकारी नौकरियों में जो है 10% आरक्षण देने के लिए आया था। वो आया था 103वां संविधान संशोधन 2019 के माध्यम से। तो ये दे दिया है 102वां संविधान संशोधन, तो गलत है, 102 नहीं 103, 102वां जो संविधान संशोधन था साथियों, एक सौ दूसरा संविधान संशोधन, इसमें क्या था कि जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग था उसको संवैधानिक दर्जा मिला था, तो उसको भी याद कर लीजिए, आपको काम देगा। और ये तो गलत हो गया। अब देखते हैं ये दूसरा कथन हमारा क्या कह रहा है, ये सही कह रहा है गलत। इसमें आप लोग को मालूम होगा अनुच्छेद 16 में लोक नियोजन के तहत सेवाओं में प्रतिनिधित्व का उल्लेख करता है, यानी सरकारी नौकरियों में ये आरक्षण का प्रावधान करता है। तो यानी बी वाला सही है हमारा, ये दूसरा सही है, तो उत्तर हमारा बी हो जाएगा। बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं हम लोग, देखते हैं हमारा चौथा प्रश्न क्या कह रहा है। देखें चौथा हमसे पूछा जा रहा है साथियों, एक से बढ़कर एक कंसेप्चुअल प्रश्न है साथियों। ऐसे प्रश्न सॉल्व करेंगे तो आपकी बुद्धि का जो ताला है ना वो अपने आप खुल जाएगा। ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने से आप लोग एग्जाम हॉल में जाएंगे तो अपने आप को एक बहुत मजबूत कॉन्फिडेंस आएगा। तो चौथा देखते हैं क्या है, विधि के शासन, विधि के शासन को शासन के एक सिद्धांत के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, इसमें सम्मिलित है। इसमें सम्मिलित क्या है साथियों, इसमें सम्मिलित क्या है? विधि के शासन में क्या होता है, कार्यपालिका और विधायिका की शक्तियों का परिसीमन, जी बिल्कुल सही है। जनता के प्रति सरकार का उत्तरदायित्व, तो ये भी सही है विधि के शासन में सिद्धांत जो है। और कानून के क्रियान्वयन में निष्पक्षता होनी चाहिए, ये भी सही है। यानी साथियों कोई दम नहीं था, आप लोग अगर जानते हो विधि का शासन यही सब होते हैं, तो विकल्प हमारा डी हो जाएगा, 1 2 3 सभी सत्य हैं, तो चौथा डी हो जाएगा हमारा। आगे चलते हैं हम लोग साथियों, पांचवा में देखते हैं क्या है। देखें पांचवा जो कुछ आप पढ़े हैं बिल्कुल उसी से है, बस क्वेश्चन पूछने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। तो देखते हैं हम लोग क्या कह रहा है इसमें। राज्यसभा के सभापति, उनको उपसभापति यानी राज्यसभा के सभापति और उपसभापति के संदर्भ में कुछ कथन दिया है, तो इन्हीं कथनों को पढ़कर आप लोग साथियों अच्छे से इन्हीं दोनों कथनों को पढ़ लीजिए सही से और जो है सही उत्तर दे दीजिए। तो क्या कह रहा है, सभापति राज्यसभा का सदस्य होता है। नहीं मेरे भाई, आप लोग देखेंगे अपने प्रैक्टिकली लाइफ में जो जगदीप धनखड़ हैं उपराष्ट्रपति, उन्हें सभापति भी हैं, हैं वो, तो वो राज्यसभा का सदस्य नहीं है, ये गलत हो जाएगा हमारा। उपसभापति जो होता है वो राज्यसभा का सदस्य होता है, तो ये यानी उन्हीं सदस्यों में से जो राज्यसभा का सदस्य होते हैं उन्हीं में से उपराष्ट्रपति चुना जाता है। तो ये दूसरा हमारा सही है, 5 का हमारा बी हो जाएगा उत्तर, केवल 2। बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं हम लोग छठवां देखते हैं साथियों क्या है छठवें हमारे। छठवें में साथियों हमसे पूछा जा रहा है, देखें क्या कह रहा है, कह रहा है कौन सा कथन सही है, दो कथन है, कौन सा सही है, इन्हीं दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर दीजिए आप। तो कह रहा है संसद में लंबित विधेयक सदनों के सत्रावसान के पश्चात व्यपगत हो जाते हैं, कोलैप्स कर जाते हैं। तो साथियों ये बात गलत है, लंबित होने में वो जो है लंबित जो सत्रावसान यानी जो सत्र कुछ समय के लिए उसको रोक दिया गया है तो वो जो है कोलैप्स नहीं होते हैं, ये गलत हो गया आपका। दूसरा कह रहा है संसद में विचाराधीन प्रस्ताव, संकल्प नोटिस या याचिका सदनों के सत्रावसान के पश्चात व्यपगत हो जाते हैं, तो ये बात सही है साथियों। छठवां का हमारा बी सही है, लेकिन ए गलत था, तो हमारा विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा। आगे चलते हम लोग देखते हैं सातवें में साथियों क्या कह रहा है। सातवां में हमसे कह रहा है, सवाल पूछ रहा है, क्या है साथियों देखते हैं। कह रहा है संसद की भाषा के संदर्भ में, संसद की संसद में भाषा के संदर्भ में कुछ कथन दिया है, उन्हीं कथनों को पढ़ लीजिए आप सही से और उसका सही से उत्तर दे दीजिए। तो यही दो कथन है, इन्हीं को पढ़ना है पहले। तो भारत में, भारत के संविधान के अनुसूची आठ में यानी आठवीं अनुसूची में शामिल किसी भाषा को सदन में कार्यवाही की भाषा घोषित किया जा सकता है। साथियों भारत की जो आठवीं अनुसूची है उसमें संविधान के द्वारा मान्यता प्राप्त भाषाओं को रखा जाता है और इस समय कुल बाईस भाषाएं हैं। तो कह रहा है किसी भी भाषा को आठवीं अनुसूची का जो है सदन की कार्रवाई में प्रयोग किया जा सकता है, तो नहीं, किसी भी भाषा का नहीं पता लग भाई उत्तर ये यहाँ का उत्तर भारत के लोग हैं और तमिलनाडु का कर दिया कन्नड़, तो यहाँ किसी को समझ में नहीं आएगा। तो ऐसी भाषा को ये किया जाए जिसे ज्यादा से ज्यादा लोग समझ सकें, ये तो गलत हो गया हमारा। अब ये कह रहा है संसद में पीठासीन अधिकारी किसी भी सदस्य को अपनी मातृभाषा में बोलने का अधिकार दे सकता है। यस साथियों ये सही है, यानी कोई अपनी मातृभाषा में बोलना चाह रहा है, उसको अन्य भाषा नहीं आती है, तो अपनी मातृभाषा में संसद में बोलकर अपने जो है चुनी हुई जनता को अपनी बात सुना सकता है संसद के माध्यम से। तो केवल यहाँ पर बी हमारा सत्य है साथियों, सातवां का बी हो जाएगा। बहुत बढ़िया। आगे चलते हम लोग देखते हैं क्या है हमारा आठवां प्रश्न साथियों। इसमें देखिए क्या कह रहा है हमारे आठवें प्रश्न में। एक यहाँ देखिए, देख आप लोग को सुनने में आता होगा हमेशा शून्यकाल। शून्यकाल के बारे में साथियों संसदीय कार्रवाई शून्यकाल के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं, इन्हीं तीनों कथनों को आप पढ़िए और उसके बाद सही से उत्तर दे दीजिए। तो शून्यकाल का उल्लेख साथियों कह रहा है संविधान में नहीं है, तो संविधान में नहीं है ये बात सत्य है साथियों, ये संविधान में नहीं है, भारतीय मतलब भारतीयों की देन है, ये अपने से बनाए थे इसको। तो कह रहा है और ये तो सही है।
तो कह रहा है इसकी अवधि दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक होती है। नहीं साथियों, ये बात आपसे झूठ बोल रहा है, गलत कह रहा है। इसकी अवधि जो होती है साथियों, यह 12 बजे से 1 बजे तक होती है, तीन तीन बजे नहीं। तो ये 12 बजे से लेकर 1 बजे तक होती है, याद रख लीजिएगा इसको शून्यकाल। तो ये भी, ये गलत हो गया दूसरा। तीसरा कह रहा है संसदीय प्रक्रिया में इसका उल्लेख किया गया है, संसदीय प्रक्रिया में इसका उल्लेख नहीं है। ये जो है साथियों शून्यकाल भारतीय संसदीय व्यवस्था की देन है। तो जो है ये हमारा केवल यहाँ पर आठवां का ए सही हो जाएगा, केवल एक। बहुत बढ़िया, यानी केवल एक सत्य था, एक और दो तीन गड़बड़ थे। आगे देखें हम लोग साथियों नौ में क्या कह रहा है। नौ में साथियों हम सब खेलो इंडिया यूथ गेम के संदर्भ में कुछ कथन दिया है। इन्हीं कथनों पर विचार करके हमें बता देना है कौन सा कथन सत्य है हमारा। तो पहला जब पढ़ेंगे तो खेलो इंडिया यूथ गेम उत्तर प्रदेश ने खेलो इंडिया यूथ गेम के छठवें संस्करण की मेजबानी किया है। तो साथियों ये बात सरासर गलत है, उत्तर प्रदेश ने नहीं किया है साथियों। ये जो इस साल जो है तमिलनाडु में, तमिलनाडु यहाँ मैं ऐसे लिख दे रहा हूं, इसको समझ जाइएगा आप, तमिलनाडु ने मेजबानी की है। और कह रहा है ये तो गलत हो गया है अब, क्योंकि उत्तर प्रदेश जगह तमिलनाडु देना चाहिए था। अब दूसरा कह रहा है हमें पहली बार यह है कि खेलो इंडिया खेलो इंडिया यूथ गेम्स उत्तर भारत में आयोजित किया गया। नहीं मेरे भाई, यह तो दक्षिण भारत, जब तमिलनाडु में किया गया तो इसका मतलब दक्षिण भारत में किया गया, तो ये भी गलत हो गया। तो उत्तर हमारा डी हो जाएगा। बहुत बढ़िया, उत्तर हमारा डी हो गया नौ का। आगे देखते हैं हम लोग दसवां में क्या कह रहा है साथियों। आप लोग बस धैर्य बनाए रखेंगे, देखेंगे कि बहुत सारे अभी तो कंसेप्चुअल प्रश्न आ रहा है, आपको फैक्चुअल प्रश्न भी मिलेंगे। तो दसवां कह रहा है निंदा प्रस्ताव। कैसा प्रस्ताव साथियों? निंदा प्रस्ताव होता है। किसी मंत्री की या मंत्री परिषद की निंदा करनी हो तो उसके कार्यों की, तो निंदा प्रस्ताव आता है। तो निंदा प्रस्ताव के संदर्भ में आपको दो कथन दिए गए हैं, इन्हीं दोनों कथनों को पढ़कर आपको जो है सही से उत्तर देना है। कैसा उत्तर देना है? सही उत्तर, गलत उत्तर नहीं देना है। और आपको पढ़ लेना है, सही उत्तर पूछ रहा है, गलत उत्तर। तो कह रहा है इसमें इसे केवल संपूर्ण मंत्री परिषद के विरुद्ध ही लाया जा सकता है। तो नहीं साथियों, इसे किसी व्यक्तिगत मंत्री के भी विरुद्ध लाया जा सकता है, जरूरी नहीं कि मंत्री परिषद के विरुद्ध ही लाया जाए। तो ये हमारा ये गलत हो गया साथियों, ये गलत हो गया। इसे किसी भी मंत्री परिषद के, किसी भी मंत्री के भी स्पेसिफिक लाया जा सकता है। इसे पारित होने पर मंत्री परिषद को त्याग पत्र देना अनिवार्य होता है। तो साथियों ये ऐसा नहीं होता, इसे पारित होने पर मंत्री परिषद को त्याग पत्र देना आवश्यक नहीं होता है। इसे केवल मंत्री परिषद की कुछ नीतियों एवं कार्यों की आलोचना की जाती है, जैसे निंदा नाम से ही लग रहा है तो ये सही है। तो उत्तर केवल हमारा बी हो जाएगा, ये जो हो जाए, सॉरी ये भी गलत हो गया ना, मंत्री परिषद त्याग पत्र नहीं देना होता है, सॉरी, तो ये भी गलत हो गया हमारा, डी हो जाएगा उत्तर।
तो देखते हैं हम लोग प्रश्न संख्या ग्यारह में क्या कह रहा है साथियों इसमें। इसमें कह रहा है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है। तीन जोड़े हैं, इन्हीं तीनों जोड़ों को पढ़ लीजिए अच्छे से, और एक तरफ कुछ टर्म्स दिए हैं, दूसरे तरफ वो उससे संबंधित विषय दिए गए हैं। तो टर्म्स और विषय पढ़कर जो सही है उन्हीं को बताइए जो सही है। तो पहला आप लोग जब पढ़ेंगे तो पहला कह रहा है संधि विग्रही। संधि विग्रही क्या होते थे साथियों, इसका संबंध किसी विदेश विभाग का प्रमुख होते थे, तो ये सही है हमारा, ये ये हमारा सही है। और ये क्या है, अक्ष पटलिक रक्षा एवं सैन्य लेखा जोखा, तो रक्षा एवं सैन्य लेखा जोखा होता है, ये भी बात सही है इसका। भंडागारिक, भांडागारिक क्या होते थे, राजकीय भंडार से संबंधित होते थे, ये भी सही है। तीन के तीनों हमारे सही हैं, विकल्प डी हो जाएगा। आगे देखें हम लोग साथियों बारह में क्या है हमारा। बारहवें में हम लोग जब पहुंचते हैं तो यहाँ देखते हैं हमें क्या मिल रहा है देखने को, शंकराचार्य से संबंधित सवाल है। तो ये आपको बहुत सारे एग्जाम में ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। तो क्या कह रहा है इसमें साथियों, शंकराचार्य के संदर्भ में कुछ कथन दे दिया है, इन्हीं कथनों को आप पढ़ लीजिए, दोनों कथनों को, और पढ़कर कह दीजिए कौन सा सही नहीं है उसे बताइए, यानी जो गलत है यहाँ ध्यान दीजिएगा, नहीं तो आप आता हुआ गलत कर देंगे। कौन सा सही नहीं है उसको बताना है, कौन सा गलत है हमारा। तो साथियों इन्हें जानते हैं शंकराचार्य के बारे में आप लोग बचपन बचपन क्या जब से तैयारी कर रहे होंगे तब से पढ़े हो। इन्होंने अद्वैत के सिद्धांत पर जोर दिया था, यानी शंकराचार्य का ये अद्वैतवाद सिद्धांत किसका है, शंकराचार्य से संबंधित है। तो इसको बारे में जानते हैं, ये बात तो सही है। इन्होंने कहा आत्मा ही परमात्मा है, यानी आत्मा परमात्मा है, यानी आत्मा ही परमात्मा है, तो ये ये भी बात सही है। लेकिन इसमें पूछा उससे बताइए जो सही नहीं है, तो इसमें कोई भी ऐसा नहीं है दोनों कथनों में से जो गलत हो, यानी न तो एक न तो दो, यही हमारा उत्तर होगा। तेरहवें में साथियों हमसे क्या कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा शासक बहमनी की राजधानी गुलबर्गा से बीदर ले गया था। तो यानी बहमनी की राजधानी जो पहले गुलबर्गा थी, वहां से गुलबर्गा से वो बीदर ले गया था, तो अहमद शाह प्रथम, विकल्प नंबर सी हो जाएगा हमारा, यही तेरह का उत्तर होगा हमारा। आगे देखते हैं हम लोग चौदह में क्या है। चौदहवें में साथियों कह रहा है सर्प चित्रकला। सर्प चित्रकला से संबंधित आपको जो है दो कथन दिए गए हैं, इन्हीं दोनों कथनों को पढ़िए आप, पढ़कर सही से उत्तर दे दीजिए। तो साथियों मंजूषा एक चित्रकला है जिसे जो है सर्प चित्रकला कहा जाता है, मंजूषा।
मंजूषा चित्रकला को सर्प चित्रकला भी कहा जाता है। तो साथियों ये कह रहा है यह कला बिहार के भागलपुर से संबंधित है। जी बस सही बात है, बिहार के भागलपुर से ही संबंधित है। तो इसमें नाग का रूपांतरण सदैव विद्यमान रहता है, इसलिए सर्प इसमें नाम आ जाता है। तो नाग, सर्प, नाग एक ही बात हो गई। तो इस चित्रकला को जूट और कागज के डिब्बों से निर्मित किया जाता है। तो यस साथियों ये बात सही है, जूट जो जिससे बोरे बनाए जाते हैं और कागज के डिब्बों से निर्मित किया जाता है, दोनों के दोनों बातें सही हैं। सी हमारा उत्तर हो जाएगा, सर्प चित्रकला यानी मंजूषा चित्रकला से संबंधित। आगे हम लोग देखें पंद्रहवें में साथियों, इसमें आपको भरतनाट्यम से संबंधित दो कथन दिया गया है। तो भरतनाट्यम के रेफरेंस में यही दो कथन दिए गए हैं आपको, इन्हीं दो कथनों को आप अच्छे से पढ़िए और अच्छे से पढ़कर सही उत्तर दे दीजिए। तो सही उत्तर देना है हमको, तो देखें हम लोग कैसे देते हैं। पहला हमें पढ़ना पड़ेगा। तो इसमें एक नर्तक एक ही भूमिका निभाता है। तो साथियों कह रहा है इसमें एक नर्तक यानी एक नाचने वाला एक ही भूमिका निभाता है। तो साथियों यह जो है हमारा यह गलत हो गया, क्योंकि इसमें एक नर्तक जो है अनेक तरह की भूमिका निभाता है, तो यहाँ एक ही नहीं अनेक हो जाता है यहाँ पर हमारा। तो ये हमारा ये जानते हैं भरतनाट्यम तमिलनाडु के जो है आसपास इसको एक है, देवदासियों का एक तरह का नृत्य होता है तमिलनाडु के जो मंदिर होते हैं वहां। तो ये गलत हो गया हमारा। इसमें केवल लास्य मुद्रा पर बल दिया जाता है, तो इसमें केवल लास्य मुद्रा पर बल दिया जाता है साथियों, तो ये भी गलत हो गया, क्योंकि साथियों इसमें जानते हैं कि नृत्य में विद्या में नृत्य दोनों पक्ष तांडव और लास्य का समान बल दिया जाता है, यानी लास्य और तांडव होना चाहिए। शिव का आप लोग सुने हैं ना तांडव, तो दोनों का भी झलक आती है, तो ये भी गलत हो गया, विकल्प हमारा डी हो गया। आगे देखते हैं हम लोग सोलह में क्या कह रहा है। सोलह में साथियों ये भी सवाल देखे हैं, बढ़िया प्रश्न है कल्चर से। तो कह रहा है इसमें आपको मोहिनी अट्टम के संदर्भ में, मोहिनी अट्टम के रेफरेंस में कथनों पर विचार कीजिए और विचार करके इन्हीं दोनों कथनों पर विचार कर लीजिए और विचार करके हमें सही उत्तर दे दीजिए। तो सही उत्तर कैसे देंगे, चलिए पढ़िए आप। पहला पढ़ेंगे, कह रहा है मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम केरल के पुरुषों द्वारा किया जाने वाला अर्धशास्त्रीय नृत्य है जो कथकली की अपेक्षा नवीन है। तो साथियों सब बातें सही हैं कि मोहिनी अट्टम केरल में है और अर्धशास्त्रीय नृत्य है और कथकली के कथकली का एक नवीन वर्जन है, लेकिन यह सिर्फ पुरुषों द्वारा नहीं किया जा सकता, यह महिलाओं द्वारा किया जाता है। तो यह जो है हमारा तो गलत हो गया, महिलाओं द्वारा, केरल की महिलाओं द्वारा किया जाता है, पुरुषों के द्वारा नहीं, सॉरी ये पुरुषों के द्वारा नहीं किया जाता है, केवल महिलाओं के द्वारा किया जाता है। मोहिनी अट्टम महिलाओं के द्वारा।
तो इसे याद रखिएगा। तो ये हमारा गलत हो गया। दूसरा जब पढ़ेंगे, भरतनाट्यम एवं कुचिपुड़ी की भांति भी यह देवदासी नृत्य का उत्तराधिकारी माना जाता है। यस, मैंने पहले इसके बारे में चर्चा किया था, तो ये सही है। तो विकल्प हमारा क्या हो जाएगा, केवल दो, बी हो जाएगा, सोलह का बी। आगे देखते हैं हम लोग सत्रह में। तो साथियों सत्रह में हमसे कह रहा है गोतीपुआ, गोतीपुआ का संबंध निम्नलिखित में से किस नृत्य से है? तो गोतीपुआ का संबंध साथियों ओडिसी नृत्य से है। विकल्प नंबर हमारा बी हो जाएगा, ये हो जाएगा बी। बहुत बढ़िया। तो गोतीपुआ का संबंध साथियों ओडिसी नृत्य से है। मैंने पहले बताया चौदह वर्ष से कम उम्र के जो जवान, जो चौदह उम्र से कम उम्र की जो लड़कियां होती हैं वही इसका जो है नृत्य करती हैं। आगे दे हम लोग देखते हैं अठारह में, देखते हैं अठारह में क्या हमसे पूछा जा रहा है। कह रहा है सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए, यानी किसके रेफरेंस में, सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में हमें कथनों पर विचार करना है। और विचार करके, विचार जब हो जाए, विचार आप कर लेंगे तो उसके हिसाब से सही विकल्प को बताइए, यही दोनों कथनों को पढ़कर। तो पहले पढ़ेंगे जब तो क्या कह रहा है, यह प्रमुखतः लौकिक सभ्यता थी जिसमें धार्मिक तत्व उपस्थित थे परंतु वर्चस्ववादी नहीं थे। तो साथियों ये बात सही है, इसमें धार्मिक आपको फ्लेवर मिलेगा लेकिन लोग वर्चस्ववादी यानी कट्टर नहीं थे, तो ये बात सही है ये वाला। और दूसरा कह रहा है कि अभी तक मिले साक्ष्यों से पता चलता है कि इस सभ्यता के लोग कृषि से परिचित नहीं थे। तो साथियों इस सभ्यता के लोग जो थे वो कृषि से परिचित जो है थे, जो है ऐसा नहीं कि नहीं थे, तो यहाँ नहीं नहीं होना चाहिए था, तो ये गलत हो गया, केवल ए हमारा सत्य है। आगे चले हम लोग, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कृषि से परिचित हो गए थे भाई। आगे देखें उन्नीस में, उन्नीस में क्या कह रहा है साथियों, हमसे पूछ रहा है लोधी वंश के संदर्भ में कुछ कथन दिया है। तो आप जो है लोधी वंश के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए उनको पढ़िए। तो पढ़कर ये दो कथन है, दोनों कथनों में से पढ़कर और सही उत्तर देना है, गलत उत्तर नहीं, सही उत्तर। तो पढ़िए आप, पहला जब पढ़ेंगे तो कह रहा है इस काल में केवल मकबरों का निर्माण हुआ था। लोधी वंश में केवल मकबरों का निर्माण हुआ था, ये बात सही है, एक वाला हमारा कथन सही है, बिल्कुल सही है। तो आगे चले हम लोग, अगर देखें दूसरा वाला अपना, तो दोहरा गुंबद शीर्ष गुंबद के अंदर एक खोखले गुंबद मिलकर बना होता है, यानी जो दोहरा गुंबद दूसरा गुंबद होता है, जो मेन गुंबद होता है उसके अंदर एक खोखला गुंबद मिलाकर बनाया होता है। तो ये दोनों बातें सही हैं लोधी वंश के संदर्भ में। आगे देखें तो साथियों हम लोग देखते हैं बीसवां प्रश्न, बहुत ही लाजवाब प्रश्न है, स्थानीय स्वशासन को लेकर है। तो कह रहा है स्थानीय स्वशासन के रेफरेंस में कुछ आपको कथन दिया है, इन्हीं कथनों को आप अच्छे से पढ़ लीजिए, आप अच्छे से पढ़ेंगे और पढ़कर उसे विचार कर सही उत्तर दीजिए। तो सही उत्तर कैसे देंगे? तो पहला क्या है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के आदेश पर, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के आदेश पर सर्वप्रथम मद्रास म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का गठन हुआ था। साथियों ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि अठारह ये सोलह सौ सोलह सौ सत्तासी में ही सोलह सौ सत्तासी में ही जो है सर्वप्रथम मद्रास में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का गठन कर स्थानीय स्वशासन की शुरुआत हो गई थी। ये बात सही है। और लॉर्ड मेयो के द्वारा वित्तीय विकेंद्रीकरण की शुरुआत की गई, तो ये भी बातें सही है साथियों, हमारा सी विकल्प सी सही है। आगे बढ़ें, 21 वाला अगर हम लोग देखें साथियों, 21 वाले में हमसे क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि दो कथन, बहुत ही महत्वपूर्ण दो कथन दिया है। यहाँ आप लोग बहुत कुछ सीखेंगे, कई सारा कंसेप्ट फैक्ट, और इन दोनों कथनों में से पढ़कर बताइए कौन सा सही है। तो भारत में नगद आरक्षित अनुपात, जिसे हम लोग सीआरआर कहते हैं, सीआरआर क्या होता है, जैसे बैंक के जितना पैसा अपने पास उसके पास जमा होता है पब्लिक का, तो बैंक जो है कुछ हिस्सा यानी लगभग चार परसेंट के आसपास आरबीआई कहते हैं कि इस पूरे पैसे में से चार परसेंट हमारे पास रखो, हमारे पास रिजर्व रखो, उसी को सीआरआर कहा जाता है। तो कैश रिजर्व रेशियो इसका फुल फॉर्म होता है। तो यही कह रहा है कि भारत में सीआरआर तथा सांविधिक तरलता अनुपात यानी एसएलआर वाणिज्यिक बैंकों द्वारा स्वयं निर्धारित किए जाते हैं। तो साथियों ये बात जो है ये वाणिज्यिक बैंकों द्वारा स्वयं निर्धारित किए जाते हैं, तो ये बात यहाँ पर हमारा जो है ये गलत है, क्योंकि ये वाणिज्यिक बैंकों के द्वारा निर्धारित नहीं किए साथियों, ये आरबीआई के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं, मैंने आपसे पहले बताया। तो आरबीआई के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं, तो ये गलत हो गया। दूसरा कह रहा है जब कैश रिजर्व रेशियो को बढ़ाया जाता है, यानी सरकार कह दे हम चार परसेंट से छह परसेंट कर दे रहे हैं, यानी अब अपने पास कुल जमा का छह परसेंट हमारे पास रखना होगा, तो स्वाभाविक सी बात है तो यहाँ पर जो है बैंकों के पास केवल जो है कुल पैसा का चौरानवे परसेंट पैसा बचेगा, यानी पहले के छियानवे बचता था अब चौरानवे बचेगा, यानी अब वहां लोन कम बांट पाएगा, उसकी तरलता कम हो जाएगी। तो वाणिज्यिक बैंकों की साख सृजन क्षमता यानी लोन बांटने की क्षमता में कमी हो जाती है। तो एक तो ये भी हो जाती है, और अगर आरबीआई चाहे तो उसे कुछ वरीयता दे देती है तो वो कमी नहीं हो पाती है। तो यह आवश्यक नहीं है कि वाणिज्यिक बैंकों की साख सृजन क्षमता में क्षमता में कमी हो जाए। तो ये भी बात सही है कि जरूरी नहीं होता है कि साख सृजन क्षमता में कमी ही हो जाए, वो बराबर भी रह सकती है। तो दूसरा सही है, यहाँ पर केवल हमारा सॉरी केवल बी हो जाएगा हमारा ये वाला। आगे देखते हैं हम लोग बाईस का।
तो कह रहा है वाणिज्यिक बैंकों के संदर्भ में, वाणिज्यिक बैंक क्या होते हैं साथियों? कमर्शियल बैंक होते हैं हमारे। कमर्शियल बैंक जो आप, जो हम लोग देखते हैं, जैसे एस बी आई हो गया, यूनियन बैंक हो गया, पंजाब नेशनल, जितने भी हम लोग बैंक देखते हैं अपने शहरों में, वो ज्यादातर वाणिज्यिक बैंक ही हैं। तो वाणिज्यिक बैंक के संदर्भ में कुछ कथन है, तो कथनों को जो है पढ़ लीजिए और उसे सही उत्तर दे दीजिए। तो साख गुणक यानी साख मुद्रा गुणक, जिसे हम लोग साख गुणक कहते हैं या साख जो है साख गुणक, साख मुद्रा। तो हम लोग बाईसवां प्रश्न देखते हैं क्या कह रहा है साथियों। इसमें कह रहा है आपसे वाणिज्यिक बैंकों के संदर्भ में दो कथन दिया है। वाणिज्यिक बैंक हम लोग जानते हैं साथियों, हम लोगों के यहाँ जो ज्यादातर बैंकें होती हैं वाणिज्यिक बैंक है, कॉमर्शियल बैंक। तो वाणिज्यिक बैंकों के संदर्भ में दो कथन है, इन्हीं दोनों कथनों को पढ़िए पहले और पढ़कर सही उत्तर दीजिए। तो कैसे उत्तर देंगे, पहले पढ़ना पड़ेगा। तो कह रहा है साख गुणक यानी मुद्रा गुणक वाणिज्यिक बैंकों की मांग जमाओं के प्रतिशत के रूप में कोषों की आवश्यकता का व्युत्क्रम होता है। तो ये बात सही है, यह उसका उल्टा होता है, तो ये बात सही है। और दूसरा कह रहा है वित्तीय संस्थाएं वाणिज्यिक बैंक होती हैं, तो जरूरी नहीं जो है ये वित्तीय संस्थाएं जो होती हैं वाणिज्यिक बैंक ही हो, वह बैंक के अलावा और कुछ भी हो सकती हैं। तो कृषि बैंक भी हो सकती है या और कुछ संस्थाएं भी हो सकती हैं। यानी एक चीज यहाँ पर आपको याद रखना होगा साथियों, जो है कि सभी वित्तीय संस्थाएं वाणिज्यिक बैंक होती हैं, सब जो है सभी वाणिज्यिक बैंक वित्तीय संस्थाएं होती हैं, लेकिन सभी वित्तीय संस्थाएं वाणिज्यिक बैंक नहीं होती हैं, ये आपको याद रखना पड़ेगा। तो यहाँ पर केवल हमारा जो इक्कीसवां का है ये तो दूसरा तो गलत हो गया, केवल बी है, बाईसवें का, बाईसवें का ए हो जाएगा, ए हो जाएगा। आगे चले हम लोग देखते हैं तेईस में क्या है। बिटकॉइन के संदर्भ में हमें कुछ कथन दिए गए हैं, इन्हीं कथनों को पढ़कर हमें सही उत्तर देना है। तो बिटकॉइन के माध्यम से व्यापार में आयातक तथा निर्यातक सीधे समझौता कर लेते हैं, तो ये बात सही है, सीधे समझौता कर लेते हैं। ऐसे अंतरराष्ट्रीय व्यवहार जो बिटकॉइन के माध्यम से होते हैं उनसे खजाने की हानि होती है, तो नहीं साथियों इसमें खजाने पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तो ये गलत है। तो केवल हमारा ए सही हो जाएगा, तेईसवें का ए हो जाएगा उत्तर। आगे चलते हम लोग देखते हैं चौबीस में क्या कह रहा है हमें। तो चौबीस में हमें कह रहा है सार्वजनिक उद्यम में सरकार की अंशधारिता या स्वामित्व में कमी लाने की प्रक्रिया को विनिवेश कहा जाता है। साथियों यही बात एकदम बिल्कुल सत्य कह रहा है। जैसे सरकारी कोई कंपनी है और सरकार के पास उसका हंड्रेड परसेंट स्वामित्व है, हंड्रेड परसेंट मालिकाना है, और मोदी जी ने सोचा कि इसका कुछ हिस्सा हम प्राइवेट संस्थानों यानी अडानी को बेच दें, तो मान लीजिए बीस परसेंट सरकार ने बेच दिया, तो अभी भी स्वामित्व सरकार के ही हाथों में है। इक्यावन परसेंट से अधिक अगर हिस्सेदारी रहती है सरकार के हाथ में तो उसे जो है सार्वजनिक उद्यम कहा जाएगा। तो अगर सरकार अपना कुछ हिस्सा बेच देती है प्राइवेट संस्थानों के, प्राइवेट व्यक्ति को या किसी कंपनी को, तो उसी बेचने को अच्छे भाषा में विनिवेश कहा जाता है। तो ये बात सही है। और यहाँ पर मैंने बताया ना, स्वामित्व, सरकार के स्वामित्व के स्तर पर पचहत्तर परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, तो ये गलत है। पचहत्तर परसेंट नहीं साथियों, अगर सरकार के स्वामित्व अपना संस्थाओं में अपना बनाए रहना चाहिए तो कम से कम इक्यावन प्रतिशत अपने जो है स्वामित्व में अब यहाँ पे अपने हिस्से में रहना चाहिए, यानी उस हिस्सेदारी का इक्यावन परसेंट जो है स्वामित्व सरकार के पास रहना चाहिए, तभी वह सरकार की स्वामित्व वाली जो है सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई मानी जाएगी। तो यहाँ पर क्या हो गया, केवल एक सही है हमारा, चौबीस का बी गलत हो गया। आगे देखें पच्चीस में हम लोग, तो पच्चीसवें में साथियों हमसे क्या कह रहा है, मुद्रा स्फीति के प्रभाव के संदर्भ। मुद्रा स्फीति जानते हैं, एक लंबे समय तक अगर किसी वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य बढ़ जाते हैं तो उसे मुद्रा स्फीति कहा जाता है, यानी वस्तुओं यानी कोई भी चीजों के दाम बढ़ जाना यही होता है, यानी महंगाई जो होती है उसी को हम लोग कह सकते हैं मुद्रा स्फीति। तो मुद्रा स्फीति के संदर्भ में जो कथन दिया गया साथियों, और मुद्रा स्फीति जानते हैं महंगाई यानी मुद्रा स्फीति जब होती है तो हमारे मुद्रा की वैल्यू कम हो जाती है, क्योंकि उतने ही पैसे में जो हम ज्यादा सामान खरीद ले रहे थे उतने ही पैसे में अब हम कम सामान मिलेगा हमें, यानी हमारे रुपया की कीमत कम हो गई। दुकानदार कहेगा और पैसा दो तब हम तुमको देंगे सामान, तो आगे यही है। तो मुद्रा स्फीति की वजह से किसी भी अर्थव्यवस्था को कम आयात और आयात प्रतिस्थापन का फायदा मिलता है, यानी मुद्रा स्फीति जब बढ़ती है, मुद्रा स्फीति बढ़ती है, रुपया का मूल्य कम होता है तो साथियों, तो इसका मतलब साथियों आयात प्रतिस्थापन का फायदा वहां पर मिलता है। तो ये बात साथियों हमारा जो है प्रश्न नंबर 25 में ये सही कह रहा है, एक कथन जो है ये सही है, तो ये वाला सही है, यानी आयात प्रतिस्थापन का फायदा मिलता है, यानी हम ज्यादा सामानों को मंगाते नहीं हैं क्योंकि हमें अब ज्यादा पे करना पड़ेगा, तो ये हो गया सही। दूसरा वाला जब पढ़ेंगे कि अल्प अवधि में रोजगार करने वालों पर मुद्रास्फीति का कोई असर नहीं पड़ता, यह साथियों ये भी बात सही है, दूसरा बात भी सही है बिल्कुल, क्योंकि साथियों जो छोटे समय के लिए व्यापार करते, कोई सामान फटाक से खरीदा फटाक से बेच दिया, तो उसके लिए महंगाई का कोई असर नहीं पड़ेगा, ये बात सही है। तो तीसरा क्या कह रहा है, मुद्रा स्फीति का व्यक्तियों और संस्थाओं पर इनकम का एक जैसा प्रभाव पड़ता है। साथियों गलत, कितना गलत बात बोला है। हम कोई व्यक्ति हैं, आप कोई कंपनी है, महंगाई बढ़ी तो कंपनी महंगा खरीदेगी, महंगा बेचेगी, और हम तो व्यक्ति हैं, हम तो खरीदेंगे, तो हम पर और कंपनी पर यानी संस्था पर एक समान प्रभाव नहीं पड़ेगा, अलग अलग पड़ेगा। तो केवल एक दो सही हैं, तीन गलत है, यानी तीन जहां होगा उसे काट दीजिए, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, तो केवल एक सही है। 26 में साथियों क्या कर रहा है, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ के संदर्भ में कुछ कथन दिए हैं आपको, वही कथन पढ़कर सही उत्तर दीजिए। तो पहला क्या करा, विश्व व्यापार संगठन का प्रमुख उद्देश्य बहुपक्षीय व्यापार व्यवस्था के सिद्धांतों को बनाए रखना है। जी सही बात है, ये सही है आपका। जब दूसरा पढ़ोगे क्या करा है, सभी प्रमुख निर्णय सभी सदस्यों द्वारा सर्वसम्मति से लिए जाते हैं। जी ये भी बात सही है, सभी सदस्यों के द्वारा लिए जाते हैं, ये सही है। तो ये बात हमारा ये सही हो गया। और विश्व व्यापार संगठन इसकी स्थापना कब हुई थी, आप लोग जरा इसे कमेंट में बताने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पर दोनों के दोनों बातें सही हैं साथियों, हमारा 26 का उत्तर सी हो जाएगा। तो चलते हम लोग आगे देखते हैं। आसियान के संदर्भ में कुछ कथन दिया है। आसियान आप लोग पढ़े होंगे इसके बारे में, आसियान के संबंध में आप कुछ कथन दिए होंगे। Association of South East Asian Nation, यानी ये क्या हो गया, इसका हिंदी क्या होता है, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन है एक तरह का। तो पहला पढ़ेंगे तो ये हमें सही उत्तर देना है। आसियान दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संघ है, मैंने पहले बताया, सही बात है। भारत आसियान का संस्थापक सदस्य है, नहीं साथियों ये गलत है, संस्थापक सदस्य नहीं है। इसमें जो है एक ट्रिक याद कर लीजिए, sympathy, Singapore, Indonesia, Malaysia, Philippines, Thailand. तो ये जो है एक थाईलैंड, मैंने मतलब ऐसे सोच लीजिएगा, सिंपैथी स्पेलिंग ये नहीं है लेकिन मान लीजिएगा। तो सिंपैथी याद करेंगे तो ये इसके संस्थापक सदस्य हैं। तो यही वाला ये भारत इसके संस्थापक सदस्य नहीं है तो ये गलत हो जाएगा, केवल एक हमारा सही है, 27 का एक। 28 में देखते हैं साथियों, पेटेंट के बारे में हमें क्वेश्चन दिया है। तो पेटेंट के बारे में हमारा क्या सवाल है साथियों, पहले हम लोग इसको देखते हैं। तो देखें सवाल में लिखा ढेर सारा है लेकिन इसमें दम कोई नहीं है। पेटेंट के संदर्भ में कुछ कथन जो दिए हैं उन्हें अच्छे से पढ़िए और पढ़कर हमें जो है सही से उत्तर दीजिए इसका। तो पहला जब पढ़ेंगे, पेटेंट किसी व्यक्ति अथवा कंपनी, पेटेंट जैसे एक तरह का अधिकार होता है साथियों। आपने कोई बिस्किट मान लीजिए बनाया और इस बिस्किट का एक खास तरह का स्वाद है, एक खास तरह की अपनी पहचान है, ब्रांडिंग है। तो इस ब्रांडिंग का, इस स्वाद का कोई और नहीं बना सकता, क्योंकि आपने रिसर्च के माध्यम से पैसा खर्च किया है, पैसा खर्च कर रिसर्च किया है, तो ये बिस्कुट आपने बनाया। तो इस स्वाद का, इस टेस्ट का या इस फ्लेवर का, इस ब्रांडिंग का कोई और नहीं बना सकता। इसका पेटेंट आपके पास होता है और इसका पेटेंट अमूमन हमेशा के लिए नहीं होता, कम से कम 20 साल का होता है। 20 साल के बाद कोई और जो है इस तरह का कर सकता है। तो पेटेंट के संदर्भ में पेटेंट क्या है? कंपनी अथवा संगठन को व्यक्तियों का समूह को प्रदान किया जाने वाला एक तरह का अधिकार है जो उन्हें खास आविष्कार या बेजोड़ निर्माण प्रक्रिया का लाभ उठाने का हक देता है। यस, ये बात सही है, इसी को मैंने पहले अभी बताया। तो और कह रहा है पेटेंट असीमित अवधि के लिए अधिकार प्रदान करता है। नहीं साथियों, जिसको पेटेंट मिल जाता है असीमित नहीं, अमूमन 20 वर्ष के लिए होता है। तो ये बात गलत हो गया, असीमित समय के लिए नहीं होता है। तो केवल एक हमारा यहाँ सत्य है। कितना हल्का सवाल था, दिया था इतना सारा। तो देखें हम क्वेश्चन नंबर 29 में क्या है। इसमें कह रहा है साथियों, भारत में बालू खनन के लिए पर्यावरणीय मंजूरी को वर्ष 2010 में अनिवार्य कर दिया गया था। तो साथियों 10 में नहीं, 2012 में, 2012 में जैसे इसमें क्या होता है कि जैसे बालू खनन हो रहा है, पहले ही आकलन किया जाए इसका पर्यावरण पर कितना प्रभाव पड़ेगा, तो इसको 2012 में किया गया था, तो ये गलत हो गया। तो निर्माण क्षेत्र में वृद्धि के कारण भारत में बड़े पैमाने पर अवैध रेत खनन हो रहे हैं, ये बात आपको भी मालूम है, हमें भी मालूम है, अवैध रेत खनन हो रहे हैं, तो ये बात सही है। तो केवल दो सही है 29 का, तो ये दूसरा विकल्प तो बच्चों वाला दे दिया था। आगे चले हम लोग 30 में देखते हैं क्या है। तो इसको थोड़ा सा हम लोग सेट कर लेते हैं, अब सही है। तो कह रहा है कथनों पर विचार कर लीजिए, विचार करके कहिए कौन सा सही नहीं है, जो गलत है उसे बताना है। तो साथियों जो गलत है उसे आप लोग पकड़िए अच्छे से, कैसे पकड़ेंगे? तो कह रहा है जैव विविधता पर अभिसमय यानी सीबीडी को कानूनी रूप से बाध्यकारी समझौते के रूप में स्थापित किया गया है। यस, ये बात बिल्कुल सत्य है साथियों, जैव विविधता पर अधिसमय यानी सीबीडी को उन्नीस सौ बानवे में रियो अर्थ शिखर सम्मेलन में प्रस्तुत किया गया था उन्नीस सौ बानवे में, तो ये बात सही है। तो ग्लोबल वार्मिंग और प्रजातियों की विलुप्त पौध उत्पादकता को समान रूप से प्रभावित करता है, ये भी बातें सही है साथियों, ये लोग तो आप जानते ही होंगे, छोटा सा कंसेप्ट है। तो दोनों बातें सही हो गई, तो इसका मतलब उत्तर हमारा डी होगा, न तो एक न तो दो। आगे देखें इकतीस वाले में हम लोग विश्व व्यापार के संदर्भ में विश्व व्यापार के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं, इन्हीं कथनों को पढ़कर बताइए कौन सा सही है। तो पहला जब पढ़ेंगे तो कनाडा, अमेरिका, मैक्सिको के बीच उत्तरी अमेरिका मुक्त व्यापार समझौते पर उन्नीस सौ चौरानवे में हस्ताक्षर किए गए थे। जी, ये बात सही है, ये हमारा इकतीस का ए वाला ये कथन सही है। तो दूसरा अगर हम पढ़ते हैं 2008 के वैश्विक संकट के बाद जी ट्वेंटी राष्ट्रों का संरक्षणवादी उप, जो है उपाय त्यागे गए हैं। संरक्षणवादी उपाय क्या होते हैं साथियों कि हम ना तो आपका सामान खरीदेंगे और ना ही जो है अपना सामान आपके यहाँ भेजेंगे, एक तरह का संरक्षणवादी उपाय होता है यही। तो ये भी सही है, तो विकल्प हमारा सी हो जाएगा, दोनों के दोनों कथन सत्य हैं। बत्तीस वाला देखते हैं हम अगर, इसमें क्या है, कानूनन में आयोजित U N F triple C की कॉप सिक्सटीन के बारे में कथनों पर विचार कीजिए। तो U N F triple C की जो कॉप यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी सिक्सटीन जो हुई थी, सोलहवीं हुई थी, उसके बारे में कुछ कथन दिए गए हैं। इन्हीं कथनों को पढ़कर सही उत्तर देना है हमें। तो दीजिए हमें सही उत्तर कैसे देंगे। तो देखें, पहला आपसे कह रहा है उत्सर्जन में कमी की जिम्मेदारी के मामले में विकसित और विकासशील देशों के बीच अंतर को समाप्त कर दिया गया। जी, यानी ये नहीं कहा गया कि आप अविकसित हैं तो आप ज्यादा उत्सर्जन करेंगे, आप विकसित हैं तो आप कम करेंगे, यानी दोनों को समान किया गया, ये बात सही है। तो दूसरा क्या करा है, यह कोपेनहेगन समझौते में उल्लिखित संकल्प और समीक्षा खंड को विधि सम्मत बनाता है। जी, दोनों बातें सही हैं, तो यहाँ पर विकल्प सी हमारा सत्य हो जाएगा, बत्तीस का सी हो जाएगा। आगे चल के हम लोग देखें तैंतीस में क्या है साथियों, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, विचार कर कर अंतरराष्ट्रीय मुद्रा मतलब विचार कर लीजिए, विचार कर कर सही उत्तर दीजिए। तो पहला जब पढ़ेंगे, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के निर्णय अनुसार उन्नीस सौ पंचानवे वाशिंगटन में हुई थी। तो साथियों ये बात आपकी बिल्कुल गलत है, क्योंकि अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष की एक अंतरराष्ट्रीय मौद्रिक संगठन है। ब्रेटन वुड के सम्मेलन के निर्णय अनुसार 27 दिसंबर 1945 को हुआ था, पंचानवे को नहीं, 45। तो ये हो गया आपका गलत। दूसरा जब पढ़ेंगे, वर्तमान समय में एक सौ नवासी राष्ट्र अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के सदस्य हैं। जी बिल्कुल सही जवाब, ये सही ये सही सूचनाएं हैं, केवल बी हमारा सत्य होगा, यानी केवल दो। चले हम चौंतीस पर।
देखते हैं चौंतीस वाले में हमें क्या कह रहा है साथियों, देखें ये एकदम बच्चों जैसा सवाल है, इसमें कुछ करना नहीं, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है। चौंतीस में कह रहा है कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई, आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात बहुत हो रही है, तो आरटीएल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई एक सिस्टम द्वारा किसी समस्या के समाधान के लिए सॉफ्टवेयर या मशीन के माध्यम से बाह्य डेटा को समझने और उसकी व्याख्या करने की क्षमता है। तो साथियों यस, ये बात सही है। हमारा कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी एक तरह की मशीन है, कंप्यूटर है, वह उसमें हम जो सॉफ्टवेयर डाल देंगे उसे आपसे काम करेगा और वही उसका काम है। तो ये बात सही कह रहा है, आप लोग समझ गए होंगे कितनी छोटी बात है। और दूसरा कह रहा है मनुष्यों के समान एआई आधारित सिस्टम, यानी मनुष्यों के समान जो मशीन है काम करने वाली, वो अपने चारों ओर के परिवेश से सीखने की क्षमता रखती है। सोचो मशीन कैसे परिवेश से सीख सकती है, वो तो केवल मनुष्यों या जीवों में ऐसा सिस्टम पाया जाता है। तो वो उसमें हम लोग सॉफ्टवेयर के माध्यम से जो उसमें डाल देंगे वही करेगी, दूसरा वो सीख नहीं पाएगी। तो ये गलत हो गया। तो कितना बच्चों वाला सवाल था, तो केवल हमारा ए सही है, केवल कथन ए। पैंतीस में हम लोग देखते हैं क्या है इसमें, पैंतीस वाले में। तो पैंतीस वाले में साथियों हमसे कह रहा है, देखें सिंपल सा सवाल है, global risk report, global risk report कौन सी संस्था जारी करती है? तो सिंपल सा सवाल, विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। आगे चलें छत्तीस में देखें इसमें क्या करें, भारत में वस्त्र क्षेत्र में संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। वस्त्र क्षेत्र में, कपड़ा क्षेत्र में, तो भारत का जो कपड़ा क्षेत्र है उसके संदर्भ में दो कथन दिए गए हैं आपको, इन्हीं दोनों कथनों को पढ़िए और सही उत्तर दीजिए। तो भारत वस्त्र क्षेत्र में स्वचालित मार्ग के तहत 100% एफडीआई की अनुमति है। तो साथियों एफडीआई का मतलब होता है फॉरेन, एफडीआई का फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश होता है। तो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कपड़ा क्षेत्र में डायरेक्ट जो है अनुमति है, ये बात सही है। तो और जैसे आप लोग को मालूम हो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जो सीधा जो विदेशी अपना आता है भारत में निवेश करना चाहता है डायरेक्ट किसी इंफ्रास्ट्रक्चर में, किसी कंपनी में या किसी रोजगार देने वाली संस्था में, तो डायरेक्ट आकर वहां करता है, तो वहां पर ये अमूमन मोटा मोटा समझ लिए वो एफडीआई होता है। तो भारत विश्व में पॉलिएस्टर, सिल्क और फाइबर का सबसे बड़ा उत्पादक है। साथियों भारत नहीं, ये चाइना इस मामले में प्रथम पर है। तो ये बात गलत हो गई हमारी, केवल ए सही है, छत्तीस का ए। आगे देखें हम लोग सैंतीस के, सैंतीस में क्या हमसे कह रहा है कि अन्य देशों के निर्यातकों द्वारा अपनाए गए अनुचित व्यापार अभ्यासों के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। तो इसी इस कथनों पर हमें विचार करना है साथियों। तो देखें इसमें कह रहा है एंटी डंपिंग ड्यूटी। तो एंटी डंपिंग ड्यूटी आप लोग जानते हैं एक तरह का, जैसे कोई क्या कहता है, जैसे चाइना अपने यहाँ की कंपनियों को सब्सिडी दे दी और कहे हम तुम्हें सब्सिडी दे रहे हैं, भारत में ले जाकर तुम अपना सामान डंप करो, यानी सस्ते में बेचो। तो भारत ये सोचेगा यार अगर ये का चाइना वाला इतना सस्ता सामान ला के बेच रहा है, भारत के लोग सस्ता सामान खरीदेंगे, हमारे भारतीय सामान को कोई नहीं खरीदेगा, हमारी भारतीय कंपनियां जो है डूब जाएंगी, तो कंपनियां डूब जाएंगी तो लोग बेरोजगार बंद हो जाएंगी, तो जो उसमें काम कर रहे हैं वो बाहर निकल जाएंगे, बेरोजगार हो जाएंगे, तो जनता हमें माफ नहीं करेगी। तो हमें उन उद्योगों को बचाना है, इसका मतलब रोजगार को बचाना है। तो सरकार यह संरक्षणवादी नीति नहीं अपनाती है। संरक्षणवादी नीति का ये मतलब होता है कि हम आपका सामान अपने यहाँ आने नहीं देंगे, तो ये होती है एक तरह की संरक्षणवादी नीति। तो संरक्षणवादी नीति भारत नहीं अपना रही है, लेकिन अपने उद्योगों को बचाने के लिए एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा रही है, एंटी डंपिंग शुल्क। एंटी डंपिंग शुल्क का मतलब उसको महंगा करने के लिए, जिससे थोड़ा सा शुल्क लगा दे, वो चाइना से जो सामान आ रहा है या अन्य देशों से आ रहा है वो थोड़ा सा महंगा हो जाए, महंगा हो जाएगा तो अपने भारतीय वस्तुओं के बराबर बिकने लगेगा, तो लोग ज्यादातर भारतीय ही सामान खरीदेंगे। तो ये बात साथियों गलत हो गई, संरक्षणवादी नीति नहीं है। काउंटर वेलिंग ड्यूटी एक होती है साथियों, वो भी संरक्षणवादी नीति नहीं होती है, वो भी सामानों को महंगा करने के लिए होता है, कि उस पर शुल्क लगाने के लिए होता है, एक तरह का जो है वो आयात कर, मतलब कर होता है, जो सामान आता है उस पर टैक्स, तो महंगा करने के लिए एक तरह से अपने उद्योगों को बचाने का काम सरकार करती है, यह संरक्षणवादी नीति नहीं है। तो ये भी जो है हमारा गलत हो गया, तो डी हमारा उत्तर हो जाएगा, यहाँ पर उत्तर हमारा डी हो जाएगा, न तो एक न तो दो। अड़तीस में क्या है देखें, क्या कह रहा है, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण एन एफ एच एस, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण का ये जो चौथी रिपोर्ट आई है उसके संदर्भ में कुछ विचार दिए गए, कथन दिए गए, उन पर विचार कीजिए और विचार करके सही उत्तर दीजिए। तो पिछले एक दशक के दौरान देश के लगभग सभी राज्यों में I M R उल्लेखनीय गिरावट आई है। तो I am R का मतलब साथियों ये होता है कि इन्फेंट, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, यानी एक तरह का जो शिशु एक वर्ष मतलब होने से पहले जिनकी मृत्यु हो जाती है तो उनको I am R में रखा जाता है, यानी जिनकी मृत्यु एक वर्ष पहले हो जाती है। तो इसमें गिरावट आई है, बिल्कुल सही बात। असम में संस्थागत जन्म के संदर्भ में पर्याप्त वृद्धि हुई है, तो संस्थागत जन्म के संदर्भ में पर्याप्त वृद्धि हुई है असम में, ये भी बात सही है। तो हमारा यहाँ दोनों के दोनों कथन सत्य हैं।
थर्टी नाइन में हम लोग देखते हैं अगर, तो पोषण अभियान के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। तो पोषण अभियान के संदर्भ में आप कथनों पर विचार करें और इसके संदर्भ में दो कथन दिए गए हैं, इन्हीं कथनों पर से हमें सही उत्तर छांटिए। तो इसका उद्देश्य 2022 तक संपूर्ण देश के बच्चों में स्टनिंग, अल्पपोषण, जन्म के समय अल्प वजन को दो प्रतिशत प्रतिवर्ष और शिशुओं में छह से उनसठ माह महिलाओं व किशोरों में एनीमिया, किशोरियों में एनीमिया की समस्या को तीन परसेंट प्रतिवर्ष की दर को कम करना है। तो जी ये सब जो है पोषण अभियान के तहत ये सब जो है एक तरह का लक्ष्य है, तो ये सही है। दूसरा क्या है, राष्ट्रीय पोषण परिषद की अध्यक्षता स्वास्थ्य मंत्री द्वारा की जाती है। तो साथियों ये बात हमारा गलत हो गया, थर्टी नाइन का ये बात गलत हो गया, क्योंकि इसकी अध्यक्षता नीति आयोग के उपाध्यक्ष करता है। कौन करता है? नीति आयोग का उपाध्यक्ष। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, केवल एक हो जाएगा, थर्टी नाइन ए। चालीस में इसमें क्या कह रहा है साथियों, भारत में कुपोषण की समस्या के समाधान के लिए संचालित सरकार के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। तो विचार कर कर हमें सही उत्तर बताना है। तो पहला जब पढ़ोगे आप, करा है एकीकृत बाल विकास सेवा आईसीडीएस योजना के संदर्भ में का मतलब योजना का उद्देश्य जीरो से दो वर्ष आयु के बच्चों का पोषण एवं स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना। तो साथियों बिल्कुल गलत, ये बिल्कुल गलत क्यों हो गया, जीरो से छह वर्ष है, जीरो से दो वर्ष नहीं है। तो आप लोगों को भी मालूम है जीरो से छह वर्ष, तो जो आप लोगों को देखते होंगे आंगनवाड़ी जो है देती है पौष्टिक आहार, चना दाल वगैरह दलिया ये सब मिलता होगा आपके गांव में भी, वही है ये। तो ये बात सही है। और दूसरा जब आप पढ़ोगे तो दूसरा में करा है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हज़ार तेरह के प्रावधान के तहत कार्यान्वित किया जा रहा है। जी उसी से जोड़ दिया गया है जो राष्ट्रीय एन एफ एस सी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम जो था, एन एफ सी नहीं है, एन एफ ए है, नफ्सा, तो इसको नफ्सा से जोड़ दिया है जो दो हज़ार तेरह में आई थी राशन बांटने की योजना ये। तो ये केवल दो हमारा सत्य है यहाँ पर, यही वाले। आगे देखते हैं हम लोग इकतालीस में, तो इकतालीस में ये क्या है, सही सुमेलित कीजिए और सही उत्तर दीजिए। तो पहला है गैरान, दूसरा है एल्ब, तो दोनों यही बातें हैं, उनके संदर्भ में जो सही है उसे उत्तर देना है हमें बताकर। तो चलें हम लोग देखते हैं गैरान क्या है। यह सेंट्रल मैसिक जो फ्रांस में है वहां से निकलकर बिस्की की खाड़ी अटलांटिक में गिरती है। तो गैरान नदी जो है ये नदी की बात कर रहा है, तो ये सही है।
तो एल्ब जो है ये हैमबर्ग शहर यानी जर्मनी में है ये, तो इसी नदी मुहाने पर स्थित है। तो दोनों बातें सही हैं, सी हमारा उत्तर हो जाएगा। बयालीस में जीनोम के संदर्भ में दो कथन दिए गए हैं, इसको हमें बताना है, सही उत्तर देना है। जीनोम के संदर्भ में आप लोग को मालूम है, सरल सा क्वेश्चन है। किसी भी जीव के डीएनए में विद्यमान समस्त यानी जो टोटल जीनों का अनुक्रम जीनोम कहलाता है। जी सही बात है। दूसरा करा है जीनोम अनुक्रमण के तहत डीएनए के भीतर न्यूक्लियोटाइड के सटीक क्रम का पता लगाया जाता है। जी दोनों बातें सही है हमारी, ये सॉरी ये सी उत्तर हो जाएगा हमारा, बयालीस का सी। तिरालीस का साथियों क्या हो जाएगा? किस द्वीप को सोमर्स द्वीप कहा जाता है? तो सोमर्स द्वीप किस द्वीप को कहा जाता है साथियों? यह बरमूडा द्वीप को कहा जाता है। विकल्प नंबर हमारा सी हो गया। बरमूडा द्वीप सारगैसो सागर के पश्चिम किनारे पर स्थित है, यूनाइटेड किंगडम के अधिकार में है ये, यूके के। आगे देखें चौवालीस में क्या है। संविधान सभा के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं। संविधान सभा में पृथक निर्वाचन के संदर्भ में, यानी संविधान सभा में पृथक निर्वाचन के लिए जो डिबेट चल रही थी कि यानी अलग धर्मों के लिए या अलग धर्मों के लिए अलग चुनाव होता है, तो उसके संदर्भ में, तो उसके संदर्भ में दो कथन है, इन्हीं कथनों को पढ़कर सही उत्तर दीजिए। तो संविधान सभा में बी पाकुर बहादुर ने यानी बीपी बहादुर ने पृथक निर्वाचन निर्वाचिका के समर्थन में प्रस्ताव रखा था, जिसे सरदार पटेल ने अपना समर्थन दे दिया। मेरे भाई सरदार पटेल समर्थन नहीं दिए थे, सरदार पटेल विरोध किए थे, तो ये बात गलत हो गई। तो दूसरा कह रहा है आर वी धुलेलकर ने पृथक निर्वाचन का विरोध किया था, तो पृथक निर्वाचन का विरोध किया था, तो जी ये बातें सही है, तो ये सही है हमारा, ये यानी उत्तर हमारा हो जाएगा बी, केवल बी सही है यहाँ पर हमारा। तो ये जो पी बहादुर थे ये, ये मद्रास के थे। पैंतालीस में देखते हैं हम लोग, तो हम लोग को मालूम है उज्जैन जो है ये क्षिप्रा नदी के तट पर है। यहाँ पर जो एक बहुत बड़ा जो है एक धार्मिक स्थल भी है, तो ये बात सही है, यानी एक विकल्प रहना चाहिए, तो ये बात सही है हमारा। और श्रीरंगपट्टनम, तो श्रीरंगपट्टनम जो है साथियों ये दिया है, यह गोदावरी नदी नहीं है, गोदावरी कृष्णा नदी के तट पर है, और ये यहाँ आ जाएगा, ये उल्टा दे दिया है, केवल एक सही है, केवल एक सही है हमारा।
छियालीस में साथियों क्या है, सिंपल सा प्रश्न, जलोढ़ मिट्टी के संदर्भ में दो कथन दिए हैं, इन्हीं कथनों को पढ़िए और उत्तर दीजिए। तो आप लोग को मालूम है प्राचीन जलोढ़ को खादर नहीं बांगर कहा जाता है। तो क्या बांगर, और जो नवीन जलोढ़ मिट्टी होती है उसको खादर कहा जाता है। तो ये गलत हो गया, इसमें नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी पाई जाती है। प्राचीन जलोढ़ जो मिट्टी होती है, जो जलोढ़ मिट्टी होती है, पहले हम जो जलोढ़ मिट्टी होती है उसमें नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी पाई जाती है। तो ये छियालीस में हमारा जो प्रश्न है केवल ये जो है बी सही है, ये उत्तर बी केवल दो। सैतालीस में क्या है हमारा, नीचे दिए गए कथनों पर विचार करें और कूट की सहायता से सही उत्तर दें। तो कथन को पढ़िए, कारण को पढ़िए और सही उत्तर दीजिए। तो विश्व में पर्यावरण ह्रास की प्रमुख समस्या है, जी मेरे भाई सबको पता है, बच्चे बच्चे को पता है। इसका समस्या एकमात्र कारण मरुस्थलीकरण है। साथियों ऐसा कैसे हो सकता है, जो विश्व में पर्यावरण की समस्या है उसका एकमात्र कारण कैसे मरुस्थलीकरण हो सकता है? बहुत से कारण है, वनकरण, जो वन उन्मूलन हो रहे हैं, पेड़ काटे जा रहे हैं, जो है मृदा अनुर्वर होती जा रही है, तमाम रसायनों का प्रयोग हो रहा है, तमाम जीव जंतुओं का शिकार किया जा रहा है, बहुत से इसके समस्या है, ये कई समस्या थोड़ी ना है। तो ए सही है, आर गलत हो जाएगा, उत्तर सी होगा। अड़तालीस में इको मार्क, इको मार्क के संदर्भ में हमें एक दो कथन दिए गए हैं, बहुत बेहतरीन प्रश्न है ये, उसके संदर्भ में सही उत्तर देना है। तो इको मार्क क्या होता है साथियों, जैसे जो सामान हो गए, इलेक्ट्रॉनिक सामान या अन्य तरह के सामान हो गए आप खरीदते हैं तो उसके बॉक्स पर मिट्टी का घड़ा छपा रहता है, वही इको मार्क का एक निशानी होता है हरे कलर का। तो इको मार्क जिस पर छपा रहता है, इसका मतलब ये जब प्रोडक्ट खराब होगा, हम आप इसे पर्यावरण में फेंक देंगे तो पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, पर्यावरण का दोस्त यानी वो प्रोडक्ट आपको जिस पर इको मार्क लेबल लगा रहेगा उसे पर्यावरण का मित्र कहा जाता है। तो पर्यावरण का उपयोग उन, उन इको मार्क का उपयोग उन उत्पादों के लिए किया जाता है जो पर्यावरण के मित्र हैं। जी यही बात मैंने अभी आपको बताया। इस समय इको मार्क योजना के तहत 18 उत्पाद हैं, तो 18 उत्पाद नहीं साथियों 16 उत्पाद हैं, ये गलत हो गया। तो ये हमारा उत्तर यहाँ पर केवल एक हो गया। तो साथियों आगे चलते हैं, हम लोग देखते हैं, पहले 18 थे, कीटनाशक और औषधि को निकाल दिया गया, अब 16 बचे हैं। तो हमारा 48 हो गया। उनचास को देख लेते हैं, उनचास में क्या है, जैव मंडल के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए और हमें उत्तर दीजिए सही से। तो जैव मंडल एक बंद विवृत तंत्र है, तो नहीं साथियों खुला तंत्र है। बंद कैसे रहेगा, उसमें ऊर्जा का आदान प्रदान कैसे होगा, तो ये गलत हो गया। जैवमंडल में केवल स्थल मंडल और जल मंडल को शामिल किया जाता है, साथियों ये भी गलत। जैवमंडल जो होता है बायोस्फीयर, उसमें स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल जो तीनों जहां मिलते हैं वहीं जीवों की रहने की स्थान होती है। तो यही जो होता है बायोस्फीयर हो गया, जो मैंने बीच में पेंटिंग की है। तो यहाँ दोनों कथन गलत हो गए, डी हो जाएगा हमारा उनचास का उत्तर। आगे चले हम लोग देख लेते हैं आगे क्या है अब हमारा पचास में। पचास में साथियों हमारा ये कह रहा है कि कथनों पर कौन सा, निम्नलिखित कथनों में कौन सा मानव जनित बायोम है, यानी मानव की वजह से बायोम कौन सा बनाए गए हैं। तो साथियों फसली भूमि जो होती है वो एक तरह से कृत्रिम बायोम है, मायो बायोम। और जल जीवशाला जैसे तालाब वालाब बनाकर उसमें मछली उछली छोड़ देना या इस तरह का, ये मानव जनित बायोम है। जबकि वर्षा वन और जल तंत्र ये कृत्रिम तंत्र है। तो एक दो केवल हो जाएगा हमारा ये मानव जनित एंथ्रोपोजेनिक बायोम। इक्यावन में देखते हैं, तो इक्यावन में हमसे कह रहा है, तो एक मिनट, तो इक्यावन में हमसे कह रहा है कौन सा मछली नहीं है। तो साथियों कौन सा मछली नहीं है ये हमसे पूछ रहा है। तीन मछली हैं, एक मछली नहीं है लेकिन फिर भी उसके नाम में मछली लगा हुआ है, तो उसी को हमें बताना है कौन ऐसा है वो। तो साथियों आप लोगों ने देख रहा होगा कटल फिश, विकल्प ए, यही मछली नहीं है जबकि इसके नाम में फिश लगा हुआ है। जो कटल फिश होता है एक तरह का समुद्री मोलस्क होता है, ये ऑक्टोपस से संबंधित होता है, ऑक्टोपस से संबंधित। तो यह मछली नहीं है, बाकी ये तीनों मछली हैं। आगे देखें तो साथियों देखें बावन में ये बहुत बेहतरीन सवाल है, ये कराए खाद्य श्रृंखला के संदर्भ में कथनों पर विचार करिए कौन सा सही है। तो खाद्य श्रृंखला के बारे में जानते हैं, घास को कीड़े मकोड़े खाएंगे, कीड़े मकोड़ों को मेढक खाएगा, मेढक को सांप खाएंगे, सांप को बाघ या बकुला खाएगा। तो यही सही है, बाकी और कोई सही आपको इस तरह का नहीं मिलेंगे। तो देखें साथियों इसमें बहुत बेहतरीन बेहतरीन सवाल कराए, किसे कार्बनिक घटकों में शामिल किया जाता है। तो किसे कार्बनिक घटक में शामिल किया जाएगा, सब में है, सिर्फ अमोनिया इसमें एन एच थ्री होता है, इसमें आपको कहीं कार्बन नहीं मिलेगा। तो दो जहां होगा वो गड़बड़ होगा। तो इसमें दो है, इसमें दो है, इसमें दो है, तो केवल इसमें नहीं है, यही उत्तर होगा। यानी यूरिया, ह्यूमस, वसा में कार्बनिक घटक हैं।
और देखें हम लोग आगे चौवन में, तो निम्नलिखित कथनों में जैव संचयन को परिभाषित कौन करता है अच्छे से? जैव संचयन, sorry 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 sorry, तो मैं कहाँ था, यहाँ था। तो जैव संचयन का सर्वोत्तम सही रूप से परिभाषित कौन करता है? तो आप लोग जानते हैं साथियों, किसी जीव में विषाक्त पदार्थों का एकत्रीकरण हो जाता है, किसी जीव में जो विष पदार्थ होते हैं वो एकत्र हो जाते हैं, और जैसे जो है एक जीव से दूसरे जीव में खाद्य श्रृंखला बढ़ती है तो विष पदार्थ भी बढ़ते जाते हैं। तो विकल्प नंबर चौवन का हमारा सी हो जाएगा, यही उत्तर सी होगा, यही वाला। पचपन का जीवभार पिरामिड के संदर्भ में कथनों पर विचार करिए। तो जीवभार पिरामिड के संदर्भ हमें कथनों पर विचार करना है, तो कैसे विचार करेंगे? तो जीवभार पिरामिड कह रहा है यह हमेशा सीधा बनता है, तो साथियों बिल्कुल गलत, जहां भी जीवभार आए तो इसे पिरामिड उल्टा बनेगा, ये उल्टा पिरामिड है, और जबकि यह सीधा, और जबकि यह सीधा पिरामिड है। तो जीवभार के संदर्भ में हमेशा उल्टा पिरामिड बनेगा इस तरह का, क्योंकि जो उत्पादक होते हैं उनकी संख्या तो बहुत अधिक होती है, लेकिन उनका जीवभार कम होता है उनके उपभोग करने वाले से। तो ये बात यानी मतलब उत्पादक के जीवभार कम होगा, उनको खाने वाले को उनसे ज्यादा होगा, फिर उनको खाने वाले का उनसे ज्यादा होगा, फिर जब से टॉप पर होगा उनकी संख्या कम होगी, लेकिन उसका जीवभार सबसे ज्यादा होगा। तो बायोमास यही बात कह रहा है, तो ये गलत हो गया हमारा। इसके द्वारा प्राथमिक उत्पादकों एवं विभिन्न श्रेणी के उपभोक्ताओं के भार का प्रदि जो है प्रदर्शित किया जाता है। यस, मैंने पहले यही चीज बताया आपको ग्राफ के माध्यम से। तो बी केवल पचपन का बी सही है हमारा। छप्पन का देख लेते हैं। घास और वन स्थल के पिरामिड हमेशा सीधे बनते हैं। तो घास और वन स्थल के पिरामिड हमेशा सीधे बनते हैं। तो साथियों इसके संदर्भ में बात यह है कि कौन सा कथन सही है, ऐसा क्यों होता है, सीधे बनते हैं मैंने भी बताया अभी। तो घास, क्योंकि ये लोग उत्पादक हैं, घास हो गए, वन हो गए, ये सब उत्पादक की श्रेणी में आएंगे, तो इनका पिरामिड जो है सीधा बनता है, क्योंकि इनकी संख्या बहुत होती है, इन पे डिपेंड रहने वाली संख्या कम होती है, इन पे डिपेंड रहने वाली संख्या और कम होती है। तो इस तरह से तो प्राथमिक उत्पादकों की संख्या उपभोक्ताओं से अधिक होती है, बी, यही हमारा छप्पन का उत्तर होगा। तो आगे बढ़े हम लोग, सत्तावन का देख लें। सत्तावन में क्या करा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, विचार करिए और सही उत्तर दीजिए। तो कह रहा है ऊर्जा पिरामिड हमेशा उल्टा बनता है। तो साथियों ऊर्जा पिरामिड हमेशा सीधा बनता है, ऐसे आप लोग को बताया होगा है, एक जीव से ऊर्जा जब मतलब ये, ये हो गया ना, अब मान लीजिए यहाँ पर तीन जीव हैं, इस जीव के पास जो है, यहाँ पर मान लीजिए ऐसे हम इसको समझाएं तो पहले मैंने ये कहा कि विचार कीजिए, विचार करके सही उत्तर बताना है। तो कह रहा है ऊर्जा पिरामिड हमेशा उल्टा बनता है, उल्टा नहीं साथियों सीधा बनता है। जैसे जैसे सीरीज बढ़ती जाती है जीवों की खाद्य श्रृंखला की, वैसे ऊर्जा कम हो जाती है। जैसे घास है, घास की ऊर्जा हजार यूनिट है, तो घास को बकरी खा लिया तो बकरी को केवल उसका दस परसेंट ऊर्जा मिलेगा, नब्बे परसेंट लॉस हो जाएगा। तो बकरी को मिलेगा तब सौ मिलेगा, अगर इसका एक हजार था, एक हजार इसके अगर सौ मिलेगा, और बकरी को शेर खा लिया तो शेर को केवल दस मिलेगा। तो इस तरह से ये गलत हो गया। तो कह रहा है ऊर्जा का दस खाद्य स्तर में जाने पर दस परसेंट ऊर्जा ह्रास होती है। मेरे भाई दस परसेंट मिलती है, नब्बे परसेंट ह्रास होती है, तो ये गलत हो गया। तो यानी गलत हो गया, ये गलत हो गया, दोनों के दोनों कथन गलत हैं, विकल्प डी हो जाएगा हमारा। तो हमारा सत्तावन पे है, अब सत्तावन पे देखते हैं, छप्पन हो गया, सत्तावन यहाँ हो गया, अट्ठावन पे हमें देखना है ना। तो देखें अट्ठावन में साथियों क्या है, सिंपल सा सवाल है, कोई दम नहीं है सवाल में। कौन सा ऊर्जा के सर्वप्रमुख स्रोत में शामिल नहीं है? ध्यान दीजिए, इतना सरल प्रश्न नहीं मिलेगा। क्यों सरल है? क्योंकि यही नहीं दे दिया है, इसी में सारी पूरी कला है क्वेश्चन सॉल्व करने की। तो कौन सा ऊर्जा का सबसे प्रमुख स्रोत में शामिल नहीं है? तो हमें मालूम है सूर्य जो है ऊर्जा का सबसे प्रमुख स्रोत है, तो यानी जो है सूर्य हमें विकल्प में नहीं रहना चाहिए। तो सूर्य है तो सर्वप्रमुख है, तो कह रहा है कौन सा नहीं है, तो सूर्य नहीं है, तो वही सूर्य हमें विकल्प नहीं रहना चाहिए। तो इसमें सूर्य है, इसको काट दीजिए, इसको काट दीजिए, इसको काट दीजिए, उत्तर हमारा सी हो जाएगा। यानी दो और चार नहीं है। सौर विकिरण, भूतापी हैं तो सभी सभी ऊर्जा के स्रोत हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन सर्वप्रमुख दे दिया तो इस हिसाब से ये दो सर्वप्रमुख नहीं है और बाकी ऊपर के दोनों सर्वप्रमुख हैं। उनसठ कथनों पर विचार कीजिए, एक पारितंत्र शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन है। तो पारितंत्र एक पारितंत्र शब्द का सबसे अच्छा कौन सा वर्णन कर रहा है पारितंत्र का? तो पारितंत्र आप लोग जानते हैं, इसका कौन सबसे अच्छा परिभाषा दे रहा है साथियों? तो जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वे रहते हैं। तो साथियों इसमें उनके आसपास के जैविक अजैविक घटकों से क्रिया करते हैं, तो ये भी आप जोड़ सकते हैं इसमें। तो सी हो जाएगा 59 का हमारा सी उत्तर। 60 का क्या हो जाएगा साथियों?
निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सहोपकारिता के उदाहरण है? तो सहोपकारिता के कौन से उदाहरण है साथियों, इसमें हमें बताना है। बहुत बढ़िया सवाल है हमारा सिक्सटी का। तो सहोपकारिता जानते हैं दोनों जीवों को लाभान्वित होता है। एक जीव मतलब जैसे जो एक मतलब जैसे कोई जीव है ये, इस पर कोई अपना जो है आवास बनाकर रह रहा है, तो यानी दोनों को लाभ हो, जो रह रहा है उसको, जिसके यहाँ रह रहा है उसको भी। तो कौन से उसके सहोपकारिता के अच्छा उदाहरण है? तो लाइकेन है साथियों, लाइकेन भी हमारा हो सकता है, तो क्योंकि लाइकेन भी दूसरे के सहारे पर जीता है और उसको नुकसान भी नहीं पहुंचाता है, तो ये हो गया हमारा। और ये हो गया, और कवक भी हो गया, कवक भी एक तरह से सहोपकारिता में ही आता है। तो आगे देखें हम लोग, ये आर्किड जो है ये इसमें नहीं होगा। आर्किड जो होता है साथियों सहभोजिता में आएगा। सहभोजिता में एक को लाभ होता है, दूसरे को हानि होती है, या कह सकते हैं कोई लाभ नहीं होता। तो आर्किड नहीं होना चाहिए, तो विकल्प तीन जिसमें हो वो नहीं होगा उत्तर, ये नहीं होगा, यानी बी होगा उत्तर केवल। इकसठ में हम लोग देखें, एक तरह की अंतरक्रिया के बारे में दिया है, उसका जीव पर प्रभाव दिया है, तो जो गलत है उसी को बता दीजिए आप, कौन सा सुमेलित नहीं है। तो सब सही है साथियों। सहोपकारिता मैंने पहले बताया दोनों जीवों को लाभ होता है, सहभोजिता में एक जीव को लाभ, दूसरा न्यूट्रल रहता है, नहीं अप्रभावित रहता है, ये भी सही है, ये भी सही है। प्रतिस्पर्धा में क्या होता है, दोनों जीवों की कंपटीशन होता है तो दोनों की हानि होती है, मार होगी तो दोनों की हानि होगी, तो ये भी सही है। तो गलत जब दो ये तीनों सही हैं तो गलत यही होगा और यही हमारा उत्तर होगा। तो क्यों ये गलत है? परजीविता यानी पैरासिटिज्म, पैरासिटिज्म क्या इसमें कह रहा है कि इसमें दोनों जीवों को लाभ होता है। नहीं साथियों, पैरासिटिज्म जो होता है, पैरासिटिज्म में साथियों जो उसमें होता है ना कि उसमें एक जीव को हानि होती है दूसरे जीव को लाभ होता है, उसी को परजीविता कहा जाता है। तो ये गलत हो गया हमारा, तो डी ही उत्तर होगा, क्योंकि हमसे पूछा है कौन सा सही नहीं है। तो इकसठ हो गया। बासठ में हम लोग देख लेते हैं कौन सा मृदा उर्वरता की वृद्धि करने के लिए वायवीय नाइट्रोजन को कार्बनिक नाइट्रोजन में परिवर्तित करते हैं। यानी मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए वायु से नाइट्रोजन लेकर और जो है उसे जो है कार्बन में नाइट्रोजन परिवर्तित करता है। तो ऐसा कौन है? राइजोबियम है, एनाबिना है, नोस्टाक है, तीन के तीनों डी हो जाएगा उत्तर। बासठ का हमारा उत्तर डी हो जाएगा।
ये उत्तर डी। तिरसठ में क्या है? निम्नलिखित में से किस रोग का कारक एजेंट इंटीग्रेट एंजाइम उत्पन्न करता है? निम्नलिखित से किस रोग का कारक एजेंट इंटीग्रेज एंजाइम उत्पन्न करता है? तो साथियों यहाँ पर जो है एड्स हो जाएगा, विकल्प नंबर डी। चौसठ में अनेक बाह्य नवीन प्रजातियों या प्रजनकों का अनुक्रमण के क्षेत्र अनाधिकार प्रवेश कहलाता है। तो आप लोग जानते हो साथियों, अनेक तरह के अगर जो प्रजातियों का प्रवेश होता है अगर, तो उनको प्रवास बोला जाता है। विकल्प बी हो जाएगा हमारा, चौसठ का बी हो जाएगा जो है, तो प्रवास हो जाएगा। प्रवास को माइग जो एक तरह से माइग्रेशन बोला जाता है, आकर जो है वो बस जाते हैं। पैंसठ में, पैंसठ में क्या है? भारत में भूकंपी क्षेत्रों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो भूकंपी क्षेत्रों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो सही उत्तर हमें बताना है दोनों विकल्पों को पढ़कर। तो इसमें पूर्वी प्रशांत और बिहार में, यह उत्तर पूर्वी प्रांत और बिहार भारत नेपाल सीमा क्षेत्र के अति अधिक जोखिम वाले क्षेत्र स्थल है। यस मेरे भाई, बिल्कुल सही जवाब है, ये बिल्कुल सही बात है, क्योंकि भूकंप आया था सन 2015 में, आप लोग देखे होंगे जो नेपाल या उसके आसपास के जो क्षेत्र है वो ज्यादा प्रभावित हुए थे। उत्तराखंड, पश्चिमी हिमालय प्रदेश, कश्मीर घाटी, कच्छ मध्यम अति जोखिम वाले क्षेत्र हैं। तो ये भी बात सही है साथियों। तो पैंसठ का ये क्या कर रहा है? उत्तराखंड, पश्चिमी हिमालय प्रदेश, कश्मीर घाटी, कच्छ जो मध्यम क्षति जोखिम वाले हैं। नहीं साथियों, मध्यम नहीं, बहुत ज्यादा क्षति होती है, मध्यम क्षति नहीं होती। तो ये दो भी गलत हो गया, केवल ए होगा। तो हमारा जो है छाछठ में देखते हैं क्या है, भूमध्य सागरी कृषि के संदर्भ में, यानी भूमध्य सागर के आसपास जो कृषि की जाती है भूमध्य सागरी कृषि, उसके संदर्भ में दो कथन है, कथनों को सही से पढ़िए, उत्तर दीजिए। अंगूर की कृषि भूमध्य सागरी कृषि की महत्वपूर्ण विशेषता होती है। यस मेरे भाई, सही जवाब। उस अंगूर से, अच्छी क्वालिटी के अंगूर से शराब बनाए जाते हैं ब्रांडेड, और घटिया किस्म के जो अंगूर होते हैं उसमें किशमिश और ये मुनक्के वगैरह जो बनाए जाते हैं, तो ये सही है। भूमध्य सागरी कृषि को कोलखहोज के नाम से भी जाना जाता है। तो ये छाछठ का हमारा जो है केवल ए होगा, बी वाला गलत है। तो ये बी एक तरह से रूस में जो है वो एक तरह का जो है स्थानांतरित कृषि होती है, तो सामूहिक कृषि होती है।
तो हमारा कौन सा यहाँ सही हुआ? केवल ए। तो सड़सठ में देखें, बंदरों को पकड़ने की कला में दक्षता के कारण चर्चा में रही माकंडिया जनजाति। माकंडिया जनजाति निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो ये साथियों माकंडिया जनजाति जो है ये अभी बहुत ज़्यादा चर्चा में थी और जो बंदरों को पकड़ने में माहिर है, तो ये ओडिशा में है, विकल्प नंबर सी। अड़सठ में हमें ये क्या पूछ रहा है, यहाँ पर कह रहा है कि बाघों के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो भारत में बाघों की संख्या पिछली जनगणना की तुलना में 30% से ज़्यादा वृद्धि हुई है। सही बात है, सरकार बाघों की संख्या बढ़ाने पर बहुत जोर दे रही है, तो ये बात सही है। और दूसरा में कह रहा है कि बाघों की संख्या रूस में सर्वाधिक पाई जाती है। रूस में नहीं साथियों, अपने भारत में ही सबसे ज़्यादा है। तो ये बात साथियों हमारा सत्य है, दोनों के दोनों, एक केवल सत्य है, दो तो गलत हो गया, केवल ए, अड़सठ केवल ए हो जाएगा अपना। आगे देखें हम लोग नाइनटीन सिक्सटी नाइन, इसमें कह रहा है कथनों पर विचार कीजिए और विचार करके सही उत्तर दीजिए। तो हैजा एक तरह की संक्रामक बीमारी है जिसे हम लोग टीबी भी कहते हैं, तो जो संदूषित यानी प्रदूषित जल और भोजन पदार्थों के खाने से फैलती है। यस मेरे भाई, हैजा इसी से फैलता है, दूषित पानी दूषित भोजन से ही, तो ये सही है। और वो जो है जीवाणु यानी बैक्टीरिया से फैलता है, तो विब्रियो कोलेरा ये एक तरह का विषाणु नहीं बल्कि बैक्टीरिया है, तो ये गलत हो गया दो, ये यानी केवल ए सही है हमारा। तो यहाँ पर साथियों क्या करा है सत्तर में, जुड़वा घाटा इकोनॉमिक्स से संबंधित है, ट्विन डेफिसिट। तो ट्विन डेफिसिट क्या होता है? यह बजट घाटा और चालू घाटा के मिलाकर जो है जुड़वा घाटा बोला जाता है, तो ये सही है। तो साथियों हम लोग अब क्वेश्चन सत्तर तक देख लिए हैं, तो इस समय वीडियो बहुत लंबा न हो जाए तो इसको हम दो पार्ट में करेंगे। तो और इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन से लेकर वन फिफ्टी तक जो है हम लोग इसको पार्ट टू में देखेंगे, बहुत ही अच्छे से देखेंगे। तो हम लोग इस पार्ट को यहीं रोक देते हैं, जस्ट इसके बाद दूसरा पार्ट अपलोड होगा। तब तक के लिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।